नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए शानदार वीडियो में। आज के इस वीडियो में यार क्रिप्टो मार्केट के से रिलेटेड बड़ी अपडेट के ऊपर हम बात करेंगे, क्योंकि मार्केट अगर देखा जाए तो लगभग 3.55% मार्केट डिक्रीज़ हो चुका है। बिटकॉइन की अगर हम बात करें तो बासठ हज़ार एक सौ बहत्तर डॉलर के आसपास प्राइस आ चुकी है, जहां पर चौंसठ हज़ार पैंसठ हज़ार के लेवल पर चल रही थी काफ़ी दिनों से। वहां से टूटने के बाद प्राइस में अच्छा खासा डंप यहां पर देखने को मिला है। पूरे एक महीने में ये गिरावट सबसे निचले स्तर पर पहुंच गई है और पूरे क्रिप्टो मार्केट में अच्छे खासे डाउनफॉल नज़र आ रहे हैं। तो हम जानेंगे कि आखिर btc की प्राइस बासठ हज़ार पर आने के पीछे बड़ा रीज़न क्या है। इसके अलावा shiba inu को लेकर बड़ी अपडेट यहाँ पर निकली है, जिसमें ऐसी न्यूज या ऐसे डाउनफॉल के कारण 416 Trillion Shiba टोकन अभी निर्णायक भूमिका में है, जहां पर shiba inu की प्राइस को ये उसी लेवल से क्या कर सकती है, मूवमेंट मालूम पड़ेगा। हालांकि जिस टाइप से एक तरीके से मार्केट में संशय की स्थिति, मार्केट में एक तरीके से बहुत डाउटनेस बढ़ रही है, उसको देखते हुए shiba inu का अभी उभरना ना के बराबर है। और btc भी लंबे टाइम के बाद ये टूटा है, तो मेरे हिसाब से अच्छा खासा यहाँ से टूटने की कगार पर है। अगर सबसे पहले तो btc की न्यूज़ को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर स्पष्ट कहा गया है कि जो btc है वो तिरसठ हज़ार डॉलर से नीचे की तरफ चले गया है और इसके पीछे जो रीज़न है वो क्या है यहाँ पर बताया गया है। तो अगर दूसरी न्यूज़ देखें, बासठ हज़ार से नीचे डाउन है और इसके पीछे जो रीज़न बताया जा रहा है अगर आप यहाँ पर पढ़ेंगे तो स्पष्ट संकेत है कि बिटकॉइन की कीमत सोमवार को गिरावट आई और पिछले सप्ताह से भारी गिरावट के कारण और ये चीज़ें जाती जा रही है। इसमें जो मेन रीज़न यहाँ पर बताया गया है वो है अमेरिकी ब्याज दरों को लेकर चिंता और प्रमुख मुद्रास्फीति आंकड़ों की प्रत्यास्थता के कारण व्यापारियों का जो रुझान है वो डॉलर की तरफ शिफ्ट हो रहा है। ठीक है, तो लोग डॉलर की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं और इसमें सबसे बड़ा जो रीज़न बताया जा रहा है कि मजबूत डॉलर के कारण क्रिप्टो करेंसी में भारी दबाव पड़ रहा है। और सबसे ख़ास बात, मजबूत अमेरिकी क्रय प्रबंधन भी दो महीने के उच्च स्तर पर पहुंच गया है, वो भी एक बड़ा रीज़न यहाँ पर बताया जा रहा है। इसके अलावा btc के बढ़ने के, btc के डाउनफॉल के नीचे बताया गया है कि दुनिया की सबसे बड़ी क्रिप्टो करेंसी अभी नुकसान इसलिए झेल रही है because यहाँ पर अगर हम देखें तो फेड रिजर्व की ब्याज दरें है उसके जो लंबे टाइम तक खींचने के कारण एक रीज़न ये भी बन रहा है, यानी कि कुल मिला के फेडरल रिजर्व द्वारा ब्याज दरों की कटौती के समय को लेकर व्यापारियों के बीच में संशय है कि क्या सितंबर, क्योंकि अभी अगर हम देखें तो ब्याज दरों का जो निर्णय है वो फेडरल बैंक ने सितंबर तक टाल दिया था। अब सितंबर में भी आएगा या फिर उससे ज़्यादा और आगे की तारीख बढ़ सकती है। तो ये एक टाइम को लेकर जो संशय की स्थिति बनी है, ये भी रीज़न है कि btc को गिरा रहा है। और ऑब्वियसली btc जब गिरता है तो यहाँ पर पूरे क्रिप्टो मार्केट के ऊपर उसका इम्पैक्ट पड़ता है, उसका असर होता है। तो अगर आप देखेंगे पूरा क्रिप्टो मार्केट यहाँ पर रेड में चल रहा है और अच्छी खासी गिरावट सभी कॉइन में लगभग देखने को मिल रही है। लेकिन shiba inu के साथ एक अच्छी चीज़ यहाँ पर जुड़ी हुई है जिसके ऊपर मैं बात करूँगा। अगर हम यहाँ पर देखें तो लगभग shiba inu में 416 Trillion Shiba टोकन अभी एक निर्णायक भूमिका में है। अगर हम इसको आगे की तरफ समझें तो यहाँ पर बताया गया है कि जो shiba inu है वो एक महत्वपूर्ण बिंदु की कगार पर है, जिसमें डेटे से मालूम पड़ा है ऑन चेन डेटा से कि 416 Trillion Shiba टोकन एक जिस सीमा पर आज मार्केट कारोबार कर रहा है उसमें निर्णायक भूमिका अदा कर सकते हैं। और उतार चढ़ाव के बीच यहाँ पर यही संकेत मिल रहा है कि अभी जो 416 Trillion Shiba टोकन है ये 19,120 एड्रेस द्वारा खरीदे गए हैं और ये जो प्राइस है इनकी चार जीरो के साथ 17 से लेकर 18 यानी कि एवरेज 18 का लेवल है, इस पर इसको ख़रीदा गया है, इस प्राइस पर इसको ख़रीदा गया है, जो कि कहीं ना कहीं एक निर्णायक भूमिका में यहाँ पर दिख रहे हैं। यानी कि shiba inu की कीमत वर्तमान में shiba inu की कीमत वर्तमान में 18 के स्तर पर मंडरा रही है, जिसे टोकन के अल्पकालीन निर्णायक बिंदु बनाता है। और लेखन के समय अगर हम इसमें गिरावट देख रहे हैं तो ये लेवल है, यानी कि सीधा सा मतलब है कि इस मूल्य की प्राइस पर 416 Trillion Shiba टोकन का महत्व बढ़ जाता है यदि एक मजबूत समर्थन के रूप में काम कर रहा है। क्योंकि अगर हम देखें तो पिछले यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो ग्राफ कहीं ना कहीं 17 के लेवल पर काफ़ी समय से ट्रेड कर रहा था, ठीक है। यहाँ पर मूवमेंट इसने समय लिया था, उसके बाद यहाँ से जाके ये डाउन हुआ है। तो 7 दिन के ग्राफ में मैं दिखाऊँ आपको तो यहाँ पर आपको क्लियर मालूम पड़ेगा। तो ये क्या है, एक निर्णायक भूमिका में अभी चीज़ें चल रही है और आने वाले समय में एक मजबूत सफर समर्थन यानी कि सपोर्ट लेवल के रूप में ये काम कर सकता है मार्केट में। क्योंकि देखिए मार्केट कई दिनों से यहाँ पर मूवमेंट कर रहा था, लगभग 18 तारीख से लेके आज 24 तारीख 23 तारीख तक एक ही रेंज में मार्केट मूवमेंट किया पिछले 4 से 5 दिनों में। और यही रीज़न है कि एक मजबूत सपोर्ट बन रहा था, लेकिन जैसे ही बिटकॉइन यहाँ पर टूटा मार्केट नीचे क्रैश हो गया। तो फिर से हो सकता है ये सपोर्ट के तौर पर काम करें और मार्केट ऊपर आ जाए, तो ये 416 Trillion Shiba टोकन की वजह से होगा। लेकिन यदि मार्केट यहाँ से नीचे की तरफ जाता है तो यहाँ पर और ज़्यादा दबाव shiba inu के ऊपर पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पर वही बताया गया है कि shiba inu अगर इस लेवल से नीचे की तरफ टूटता है तो क्रिप्टो करेंसी इस लेवल को भी किनारे कर सकती है और जो बाधा यहाँ पर बन रही थी वो भी यहाँ पर कहीं ना कहीं नीचे की तरफ चले जाएगा और भविष्य के लाभ के तौर पर एक स्प्रिंग बोर्ड के रूप में ये काम कर सकता है, ठीक है। दूसरी ओर बिकवानी जैसे जैसे बढ़ेगी उससे और गिरावट आ सकती है, जिसमें एक और सपोर्ट लेवल बनेगा, वो 14 से लेकर 16 के लेवल पर बनेगा।
उसमें भी लगभग साठ हज़ार अकाउंट है जिन लोगों ने चौदह और सोलह के प्राइस पर इसको बाय किया है। तो ये भी कहीं ना कहीं थोड़ी सी निर्णायक भूमिका अगर अदा कर सकता है। देख सकते हैं ये इतने शिबा टोकन इतने एड्रेस द्वारा बाय किया गया है, एवरेज सोलह निकलता है। तो ये भी कहीं ना कहीं निर्णायक भूमिका है जहां से मार्केट बूस्ट कर सकता है। लेकिन जिस टाइप से फेड रिजर्व बैंक की ब्याज दरों का निर्णय है तो btc को और हो सकता है गिरा दे, लेकिन अभी तक देखने में आया है कि मार्केट <coughs> btc का साठ हज़ार से नीचे एक बार ही गया था जो छप्पन तक पहुंचा था, उसके बाद ज़्यादातर सपोर्ट इसने साठ हज़ार के लेवल पर ही बनाया है। तो हो सकता है दो तीन बार मार्केट यहाँ से रिकवर हुआ है तो यहाँ से मार्केट रिकवर हो जाए, लेकिन स्थिति अभी थोड़ी संशय वाली बनी हुई है, एक दो दिन में क्लियर हो जाएगा। अगर लास्ट अगले चौबीस घंटे में मार्केट साठ हज़ार को तोड़ता है तो फिर ये बड़ी गिरावट btc में देखने को मिलेगी। लेकिन अगर यहाँ से मूव करता है तो फिर आप यहाँ पर shiba inu के लिए भी एक तरीके से अच्छा सपोर्ट मान सकते हैं सोलह का लेवल, ठीक है। तो ऊपर की तरफ यहाँ से मार्केट आ सकता है, बस नज़र रखिए, एक दो दिन में क्लियर हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप लॉन्ग टर्म में shiba inu में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो एक बेटर टाइम है, होल्ड रखिए, सबसे अच्छा टाइम है, होल्ड इज़ गोल्ड के साथ आगे जाइए। दूसरी बड़ी न्यूज़ यहाँ पर अगर हम देखें तो अन्य कॉइन को लेकर है। बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो अभी खरीदे नहीं खरीदे उस फेर में फंसे हैं, ठीक है। बेचने की तो मैं आपको स्पष्ट कह दूं कि shiba inu या फिर किसी भी कॉइन को यहाँ पर बेचने की भूल मत करना, क्योंकि मार्केट जल्दी ही रिकवर करेगा। अभी जो दो बड़ी न्यूज़ है Shib btc को लेकर, उसी के कारण मार्केट यहाँ पर डाउन हुआ है, ठीक है, और मार्केट रिकवर करेगा। लेकिन नए लोगों को एंट्री यहाँ पर अच्छी खासी बन रही है। अगर आप इस प्राइस पर बाई करते हैं, सभी किसी भी कॉइन में इन्वेस्ट करते हैं, तो आप एक तरीके से पच्चीस से तीस, पैंतीस, चालीस परसेंट तक की एक बड़ी रैली आसानी से कवर कर लेंगे, एक बड़ा प्रॉफिट आपको मिल जाएगा। उसके बाद मार्केट और रिकवर करेगा तो और अच्छी प्रॉफिट यहाँ पर हम बना सकते हैं। तो यही स्थिति है कि आज के समय में होल्ड इज़ गोल्ड के साथ बने रहिए, क्योंकि वही बेटर ऑप्शन है आप लोगों के लिए। मार्केट जल्द ही रिकवरी के आसार भी यहाँ पर दिखा सकता है, बट अभी कहना जल्दबाजी होगी। तो आई होप वीडियो एंजॉय किया होगा। मिलते हैं नए वीडियो में। नमस्कार।